प्यारे बच्चों, आज हम लोग जितने भी most important objective question complete पढ़ेंगे वो सारा Objective Question 12th History के एनसीईआरटी पैटर्न 2025 पर आधारित होगी, जिससे आप लोगों को इंटर की परीक्षा में 50 में 50 मार्क्स गारंटी के साथ मिल जाएंगे। सो आज की इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और ये हम लोगों का History के चैप्टर वाइज सेट 6 है और इससे पहले हम लोगों ने सेट 5 कंप्लीट पढ़ चुके हैं। यदि आपने सेट 5 वाली वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उसको देख लीजिए, या फिर आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और अंत में यानी लास्ट में इस बॉक्स में एक वीडियो मिलेगी, वो हम लोगों का सेट 5 होगा, तो उसको आप जरूर देखिएगा, लेकिन इस सेट 6 को कंप्लीट देखने के बाद। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। और इस वीडियो का पहला क्वेश्चन, अकबर का वित्त मंत्री कौन था? अकबर का फाइनेंस मिनिस्टर कौन था, यानी अकबर का वित्त मंत्री कौन था? तो एक का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी टोडरमल। याद रखिएगा कि अकबर का वित्त मंत्री कौन था, तो टोडरमल, यानी एक का सही आंसर ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का सेकंड यानी दूसरा क्वेश्चन, सर्वप्रथम यानी सबसे पहले विजयनगर आने वाला विदेशी यात्री कौन था? सर्वप्रथम विजयनगर आने वाला विदेशी यात्री कौन था? तो दो का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए निकोलो कोंटी। कौन था? तो निकोलो कोंटी, यानी दो का जो सही आंसर है ना वो ऑप्शन ए नंबर होगा। और यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन, तंबाकू के सेवन पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया? तंबाकू के सेवन पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया? तो तीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जहांगीर ने। किसने? तो जहांगीर ने, यानी तीन का सही आंसर ऑप्शन सी। और आज की इस वीडियो में हम लोग टोटल 60 यानी 60 most important objective question complete पढ़ेंगे, जिनमें से कम से कम आपका 50 क्वेश्चन का आंसर सही होना चाहिए। तो आप लोग क्या कीजिएगा, आप लोग हर क्वेश्चन के आंसर को कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेंगे मेरे आंसर करने से पहले, ठीक है, तभी आपको लास्ट में पता चलेगा कि आपका कितना सही हुआ है। तो आप लोग मेरे आंसर करने से पहले हर क्वेश्चन के आंसर को कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेंगे। यहाँ पे देखिए हम लोगों का चौथा क्वेश्चन, वास्को डिगामा भारत कब आया? वास्को डिगामा भारत कब आया? तो चार का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौदह सौ अंठानवे को, यानी चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को वास्को डिगामा भारत आया था। तो चार का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए हम लोगों का पांच नंबर क्वेश्चन, मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है? मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है? तो पांच का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आठ। कितने? तो आठ प्रकार के, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए आगे देखते हैं और यहाँ पे देखिए हम लोगों का सिक्स यानी छह नंबर क्वेश्चन, पुनः समझौता किस वर्ष हुआ? पुनः समझौता जो है वो किस वर्ष हुआ था? तो छह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1932 को। पुनः समझौता कब हुआ था? तो 1932 को, यानी छह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
चलिए आगे देखते हैं और यहाँ पे देखिए हम लोगों का सेवन यानी सात नंबर क्वेश्चन, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है ना वो कहाँ है? तो सात का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अजमेर में। कहाँ है? तो अजमेर में, यानी सही आंसर ऑप्शन डी। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए हम लोगों का आठ नंबर क्वेश्चन, जय हिंद का नारा किसने दिया? जय हिंद का नारा किसने दिया? तो आठ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सुभाष चंद्र बोस ने। किसने? तो जय हिंद का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। तो आठ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का नौ नंबर क्वेश्चन, जैन धर्म में चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? ठीक है, जैन धर्म में चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो नौ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी महावीर स्वामी। कौन? तो महावीर स्वामी सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अगर आप लोग इंटर की परीक्षा में 400 प्लस मार्क्स लाना चाहते हैं तो एक मिनट ध्यान से सुनिए। क्या आप एक ऐसा स्पेशल बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें आपको आर्ट्स के सभी सब्जेक्ट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का PDF मिल सके और आपकी तैयारी बेहतर हो, जिससे आप आसानी से 80% प्लस यानी 400 प्लस मार्क्स बना सकें? पिछले साल कई विद्यार्थियों ने 85% प्लस मार्क्स लाया था मात्र एक महीना पढ़कर। अगर आप भी 80% प्लस मार्क्स लाना चाहते हैं यानी 400 प्लस मार्क्स लाना चाहते हैं तो स्पेशल बैच को जरूर ज्वाइन कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपका इंटर की परीक्षा में 400 प्लस मार्क्स आए तो आप स्पेशल बैच को जरूर ज्वाइन कीजिए। और स्पेशल बैच में ज्वाइन होने के लिए आपको मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये पेमेंट करना होगा और आपको सभी सब्जेक्ट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का PDF एग्जाम तक मिलता रहेगा, जिससे आप आसानी से 80% प्लस यानी 400 प्लस मार्क्स आसानी से ला सकते हैं। यहाँ पे मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आपके सामने दो दो व्हाट्सएप नंबर, दो व्हाट्सएप नंबर है, तो इन दोनों में से किसी एक पे आप लोग व्हाट्सएप पे स्पेशल बैच लिख के मैसेज कीजिए तो आपको स्पेशल बैच से ज्वाइन किया जाएगा, जिसके लिए आपको मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये पेमेंट करना होगा। और अब तक लगभग 500 प्लस स्टूडेंट ज्वाइन कर चुका है और आपके पास आखिरी चांस है यानी गोल्डन चांस है, तो आप भी जरूर ज्वाइन करें। और आप लोग सोचिएगा कि PDF में ऐसा क्या रहेगा कि इतना सारा नंबर आ जाएगा, तो PDF में objective question, subjective question, oral question, out question, leak question, previous years का क्वेश्चन बैंक का सॉल्यूशन सब रहेगा, जिससे आप लोग आसानी से 400 प्लस मार्क्स ला सकते हैं। ठीक है ना, तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके भी इंटर की परीक्षा में 400 प्लस मार्क्स आए तो आप मैसेज जरूर करेंगे। और यहाँ पे 10 नंबर क्वेश्चन, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो इस 10 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 13 अप्रैल 1919 को। याद रखिएगा कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तो 13 अप्रैल 1919 को, यानी 10 का सही आंसर होगा ऑप्शन ए नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का 11 नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान कब लागू हुआ? तो 11 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 26 जनवरी 1950 को। भारतीय संविधान कब लागू हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को, तो सही आंसर ऑप्शन डी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर जो है वो कहाँ स्थित है? तो बारह का सही आंसर होगा ऑप्शन ए हम्पी में। कहाँ? तो हम्पी में, तो सही आंसर ऑप्शन ए। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का थर्टीन यानी तेरह नंबर क्वेश्चन, संथाल विद्रोह कब आरंभ हुआ? संथाल विद्रोह कब आरंभ हुआ? तो तेरह का सही आंसर होगा ऑप्शन ए 1855 को, यानी 1855 ईस्वी को संथाल विद्रोह आरंभ हुआ था, तो सही आंसर ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का 14 यानी 14 नंबर क्वेश्चन, दामिन ई कोह क्या था? दामिन ई कोह क्या था? तो 14 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भूभाग। याद रखिएगा कि दामिन ई कोह क्या था, तो भूभाग था यानी जमीन का टुकड़ा था, तो 14 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और यहाँ पे देखिए हम लोगों का 15 यानी 15 नंबर क्वेश्चन, समुद्रगुप्त की तुलना किस यूरोपीय शासक से की जाती है? समुद्रगुप्त की तुलना किस यूरोपीय शासक से की जाती है? तो 15 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नेपोलियन से। किससे? तो नेपोलियन से, यानी सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 16 यानी 16 नंबर क्वेश्चन, सर की उपाधि किसने वापस की थी? सर की उपाधि किसने वापस की थी? तो 16 का सही आंसर होगा ऑप्शन सी रविंद्रनाथ टैगोर ने। किसने? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने, यानी सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 17 यानी 17 नंबर क्वेश्चन, अकबर ने दीन ए इलाही कब शुरू किया? अकबर ने दीन ए इलाही कब शुरू किया? तो 17 का सही आंसर होगा ऑप्शन डी पंद्रह को। कब? तो पंद्रह को, यानी सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 18 यानी 18 नंबर क्वेश्चन, अस्थाई बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया? अस्थाई बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया? तो 18 का सही आंसर होगा ऑप्शन सी बंगाल में। कहाँ? तो बंगाल में, यानी 18 का सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 19 नंबर क्वेश्चन, अठारह के विद्रोह के समय भारत का बादशाह कौन था? अठारह के विद्रोह के समय भारत का बादशाह कौन था? तो 19 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बहादुर शाह सेकेंड। कौन था? तो बहादुर शाह द्वितीय, यानी 19 का जो सही आंसर है ना वो ऑप्शन सी नंबर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का 20 यानी 20 नंबर क्वेश्चन, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? महाभारत का जो युद्ध चला था वो कितने दिनों तक चला था? तो 20 का सही आंसर होगा ऑप्शन डी 18 दिन। कितना? तो 18 दिन, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे देखिए हम लोगों का 21 नंबर क्वेश्चन, पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या कितनी है? तो 21 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 18। पुराणों की संख्या 18 है, तो सही आंसर ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का 22 नंबर क्वेश्चन, कलकत्ता में अंग्रेजों की किलेबंद बस्ती का नाम क्या था? कलकत्ता में अंग्रेजों की किलेबंद बस्ती का नाम क्या था? तो 22 का सही आंसर होगा ऑप्शन बी फोर्ट विलियम। कौन? तो फोर्ट विलियम, यानी सही आंसर ऑप्शन बी।
नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 23 यानी तेईस नंबर क्वेश्चन, इब्न तूता किस देश का यात्री था? इब्न तूता किस देश का यात्री था? तो तेईस का सही आंसर होगा ऑप्शन सी मोरक्को का। कहाँ का? तो मोरक्को का। तो सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 24 नंबर क्वेश्चन, महाभारत की रचना किसने की? महाभारत की रचना किसने की थी? तो 24 का सही आंसर होगा ऑप्शन डी वेद व्यास ने। याद रखिएगा कि महाभारत की रचना किसने की, तो वेद व्यास ने, यानी 24 का जो सही आंसर है ना वो ऑप्शन डी नंबर होगा। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का 25 नंबर क्वेश्चन, काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ? काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? तो 25 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कबीर का। किसका? तो कबीर का, यानी सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 26 नंबर क्वेश्चन, कौन सा आंदोलन दांडी से प्रारंभ हुआ? कौन सा आंदोलन जो है वो दांडी से प्रारंभ हुआ था? तो सोलह, सोलह नहीं 26 का जो सही आंसर है ना ऑप्शन सी होगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन। कौन? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है वो दांडी यात्रा से शुरू हुआ था। तो 26 का जो सही आंसर है ना वो ऑप्शन सी नंबर होगा। और यहाँ पे 27 नंबर क्वेश्चन, रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ लागू की गई? तो 27 का सही आंसर होगा ऑप्शन सी मद्रास में। रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ लागू की गई? तो मद्रास में, यानी 27 का सही आंसर ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का 28 यानी 28 नंबर क्वेश्चन, पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन नहीं है? पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन नहीं है? तो 28 का सही आंसर होगा ऑप्शन ए साहित्य। क्या होगा? तो साहित्य, यानी सही आंसर ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का 29 नंबर क्वेश्चन, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? भारत का प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? Option A Jawaharlal Nehru, option B Rajendra Prasad, option C Lal Bahadur Shastri, option D B R Ambedkar यानी भीमराव अंबेडकर। तो इस 29 का जो सही आंसर होगा ना उसको आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेंगे, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर सबको पता होना चाहिए। तो जिसका सही होगा उसको भी रिप्लाई करूंगा और जिसका गलत होगा उसको सही आंसर लिख के रिप्लाई करूंगा। तो आप लोग 29 नंबर का जो सही आंसर होगा उसको कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेंगे। यहाँ पे 30 नंबर क्वेश्चन, रामानंद के शिष्य कौन थे? रामानंद के शिष्य कौन थे? तो 30 का सही आंसर होगा ऑप्शन डी इनमें से सभी, अर्थात रैदास, कबीर, धन एवं पीपा, ये चारों। तो 30 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। यहाँ पे देखिए हम लोगों का 31 नंबर क्वेश्चन, अशोक किस वंश का शासक था? अशोक किस वंश का शासक था? तो 31 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नंद। अशोक किस वंश का शासक था? तो नंद का, यानी 31 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए हम लोगों का 32 यानी 32 नंबर क्वेश्चन, भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे? भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे? तो 32 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पुर्तगाली थे। कौन थे? तो पुर्तगाली, यानी 32 का सही आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे तैंतीस नंबर क्वेश्चन, अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? तो तैंतीस का सही आंसर होगा ऑप्शन डी कौटिल्य। याद रखिएगा कि अर्थशास्त्र के राइटर कौन थे, तो कौटिल्य, यानी तैंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नंबर कौटिल्य। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का चौंतीस नंबर क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के यानी आजाद भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो चौंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड माउंटबेटन। कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन, यानी चौंतीस का सही आंसर होगा ऑप्शन सी। और यहाँ पे देखिए हम लोगों का पैंतीस नंबर क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो का उत्खनन किसने किया था? मोहनजोदड़ो का उत्खनन किसने किया था? तो पैंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आर डी बनर्जी ने। किसने? तो आर डी बनर्जी ने मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था। तो पैंतीस का जो सही आंसर है ना वो ऑप्शन सी नंबर होगा। और यहाँ पे देखिए हम लोगों का छत्तीस नंबर क्वेश्चन, गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो छत्तीस का सही आंसर ऑप्शन सी तलवंडी में। कहाँ? तो तलवंडी में, यानी सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे सैंतीस नंबर क्वेश्चन, भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो सैंतीस का सही आंसर ऑप्शन बी होगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नंबर। और यहाँ पे हम लोगों का देखिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तो अड़तीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पाटलिपुत्र में। कहाँ? तो पाटलिपुत्र में, सही आंसर ऑप्शन ए। और नेक्स्ट हम लोगों का देखिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन, इंडिका किसका यात्रा वृतांत है? इंडिका किसका यात्रा वृतांत है? तो उनचालीस का सही आंसर होगा ऑप्शन ए मेगास्थनीज। कौन है? तो मेगास्थनीज, यानी उनचालीस का सही आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे फोर्टी यानी चालीस नंबर क्वेश्चन, इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? तो चालीस का सही आंसर होगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकतीस में। इंडिया गेट का निर्माण उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, तो सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे इकतालीस नंबर क्वेश्चन, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? हड़प्पा सभ्यता जो है वह किस नदी के किनारे स्थित है? तो इकतालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रावी नदी के। किसके? तो रावी नदी के, यानी इकतालीस का सही आंसर ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे बयालीस नंबर क्वेश्चन, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? तो बयालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, यानी सही answer option D number. Next हम लोगों का देखिए यहाँ पे तैंतालीस नंबर क्वेश्चन, आइन ए अकबरी किसने लिखा? आइन ए अकबरी जो है वो किसने लिखा? तो तैंतालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अबुल फजल ने। आइन, यहाँ आई ए हो गया, मिस्टेक है, ठीक है, आपको इस तरीके से रहेगा। आइन ए अकबरी किसने लिखा? तो अबुल फजल ने, तो सही आंसर ऑप्शन सी।
नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे चौवालीस नंबर क्वेश्चन, कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो चौवालीस का सही आंसर होगा ऑप्शन सी अठारह सौ पचासी ईस्वी को, यानी सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 45 नंबर क्वेश्चन, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध जो है ना, रिलेशन, वो किस धर्म से है? तो 45 का सही आंसर होगा ऑप्शन डी जैन धर्म से, यानी सही आंसर ऑप्शन डी। और यहाँ पे देखिए हम लोगों का 46 नंबर क्वेश्चन, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो 46 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सुभाष चंद्र बोस ने। किसने? तो सुभाष चंद्र बोस ने, यानी 46 का सही आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 47 यानी सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा? ठीक है, यानी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा है? तो सैंतालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वीर सावरकर ने। किसने? तो वीर सावरकर ने, यानी सैंतालीस का जो सही आंसर है ना वो ऑप्शन डी नंबर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों का 48 नंबर क्वेश्चन, हरिहर एवं बुक्का किस वंश के शासक थे? तो 48 का सही आंसर होगा ऑप्शन ए संगम वंश, यानी सही आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे उनचास नंबर क्वेश्चन, शहीद ए आजम किसे कहा जाता है? शहीद ए आजम किसे कहा जाता है? तो उनचास का सही आंसर होगा ऑप्शन बी सरदार भगत सिंह को। किसको? तो सरदार भगत सिंह को, यानी सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए पचास नंबर क्वेश्चन, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की? प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की? तो पचास का सही आंसर होगा ऑप्शन सी हरिसेन ने। किसने? तो हरिसेन ने, यानी सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे इक्यावन नंबर क्वेश्चन, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? तो इक्यावन का जो सही आंसर है ना ऑप्शन बी होगा सत्रह सौ सत्तावन को। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन को लड़ा गया था, तो सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे बावन नंबर क्वेश्चन, मीरा किसकी भक्त थी? तो बावन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कृष्ण की। किसकी? तो कृष्ण की, यानी सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे तिरपन नंबर क्वेश्चन, कोल विद्रोह के नेता कौन थे? तो तिरपन का सही आंसर ऑप्शन डी बुद्धो भगत। कौन थे? तो बुद्धो भगत, यानी सही आंसर ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे चौवन नंबर क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो चौवन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए मोहनजोदड़ो। कौन? तो मोहनजोदड़ो, यानी सही आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे पचपन नंबर क्वेश्चन, 1920 में कौन सा आंदोलन आरंभ हुआ? 1920 में कौन सा आंदोलन आरंभ हुआ था? तो पचपन का सही आंसर ऑप्शन सी असहयोग आंदोलन, यानी सही आंसर ऑप्शन सी।
नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे छप्पन नंबर क्वेश्चन, सैनिकों द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली राइफल का नाम क्या था जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कारण बनी? तो छप्पन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए एनफील्ड। क्या होगा? एनफील्ड, यानी सही आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे संतावन नंबर क्वेश्चन, ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? तो संतावन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी शाहजहां ने। ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? शाहजहां ने, यानी सही आंसर ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे अंठावन नंबर क्वेश्चन, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो अंठावन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी काशी में। रानी लक्ष्मीबाई का जन्म काशी में हुआ था, तो सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे उनसठ नंबर क्वेश्चन, पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो उनसठ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1526 ईस्वी को। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 को हुआ था, तो सही आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का देखिए यहाँ पे 60 यानी 60 नंबर क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो 60 का सही आंसर ऑप्शन सी पामर्स्टन। कौन था? तो पामर्स्टन, यानी 60 का जो सही आंसर है ना वो ऑप्शन सी होगा। और आज की इस वीडियो में हम लोग total 60 most important objective question complete पढ़ चुके हैं। तो इस 60 में से आपको कितने का आंसर याद था कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आज की इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं कल के नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो में। जय हिंद।